तो आज हम बात करेंगे पिरामिड पावर। पिरामिड हम सबने सुना है कि पिरामिड है कुछ ऐसा, ज़्यादा नहीं तो हमने इतना ज़रूर सुना है कि जो इजिप्ट में इजिप्ट में जो पिरामिड्स का बहुत ऐसे लंबे लंबे, जिसको हम देसी भाषा में कहते हैं ना कि टिब्बे हैं जी मिट्टी के, तो वो ऐसे ये जो होते हैं ना, तो ये जो पिरामिड्स हमने इजिप्ट में तो सुना ही है, चाहे अपने खुद के कंट्री में या कहीं और किसी रेफरेंस में ना सुना हो। तो हम आज इसको और अच्छे से जानते हैं कि पिरामिड्स में क्या है, ऐसी Energy क्यों इतना ज़्यादा Energy प्रोवाइड करते हैं हमें, कि हम एक जनरल बात सुनते हैं कि इजिप्ट में लोग अपना जो डेड बॉडीज होते हैं बस इसके अंदर ही ममीफाई कर देते हैं, वहां पर ही उसको रख देते हैं, वो सालों साल तक ऐसे ही प्रिजर्व्ड रहती है। तो ऐसा क्या है उसमें, तो उसकी बात आज हम यहाँ करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि बेसिक बेसिक चीज में पिरामिड है क्या। पिरामिड अगर हम विकिपीडिया पे या किसी भी डिक्शनरी में देखने जाएंगे तो वहां पर आपको एक बहुत सिंपल सी डेफिनेशन इसकी मिलेगी कि पिरामिड एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसके जो आउटर सरफेस है वो ट्रायंगुलर शेप में और वो यहाँ पे ऊपर जाके मिलते हैं, जिसको हम अपेक्स कहते हैं। ये आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक जगह पर पॉइंट करके अपेक्स लिखा हुआ है। तो ये जो इसका एपेक्स है यहाँ पर सभी उसके आउटर सरफेसेस मिलते हैं, और ये जो बेस है ये क्वाड्रेंगुलर भी हो सकता है, मतलब चार साइड वाला भी हो सकता है, तीन साइड वाला भी हो सकता है, या मल्टीपल साइड्स वाला भी हो सकता है, depending upon the shape of pyramid. तो ये तो बिल्कुल बेसिक चीज हो गई कि पिरामिड कैसा दिखता है, कैसा होता है। और हमने प्रीवियस जो पिक्चर है ये हमने एक देखा भी कि एक्चुअली पिरामिड कैसे हैं वहां पर इजिप्ट में या कहीं भी अगर इसका फॉर्मेशन हुआ हुआ है तो। अब उसके बाद हम बात करते हैं कि पिरामिड Energy. पिरमिड Energy मतलब पिरामिड में ऐसा क्या है कि मतलब क्यों उसमें इतनी Energy है। तो इसका एक बहुत अच्छा आप देख भी पा रहे होंगे स्क्रीन पे कि एक चीज है कि जो पिरामिड है वो उसकी शेप कुछ इस तरह से होती है जिसके अंदर वो एटमॉस्फेयर में जो जितनी भी कॉस्मिक Energy होती है उसको सभी को अट्रैक्ट कर लेता है। साथ ही साथ में जो हमारी अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, ग्रेविटी है जिसको हम हिंदी में कहते हैं गुरुत्वाकर्षण, थोड़ी थोड़ी हिंदी मैंने भी सीख ली है मोनिका की तरह, तो <laughs> तो वो उसको अट्रैक्ट करता है। इस वजह से जो वहां पर कॉस्मिक Energy है या जा आ, हम ये कहें कि हमारा ध्यान इतनी जल्दी वहां पर लग जाता है। हमें नॉर्मली अगर आ, दस से पंद्रह मिनट या आधा घंटा लगता है हमें एकदम बिल्कुल शून्य पर जाने पर, कि मतलब कोई थॉट ना हो हमारे मन में, तो वो वहां पर within minutes, within four five minutes हम लोग उस शून्य पर पहुंच जाते हैं कि थॉट्स बंद हो जाएं और ध्यान बड़ी जल्दी लगता है। उसके बाद साथ ही साथ में जो हम एक हम जानते हैं कि हम फिजिकल बॉडी में आए हैं, हमारे रोज़ के रोज़मर्रा के जो काम है हमें वो करने हैं। साथ ही साथ में हम लोग Meditation प्रमोट करते हैं क्योंकि हम सबको अभी पता लगने लगा है, हम सब जागृत हो रहे हैं और जो नहीं है उन्हें हमें जागृत करना है कि Meditation करने से, क्योंकि हमारा एट लास्ट तो मेन गोल तो वही है ना कि Meditation करनी है, खुद को जानना है। और जब हम पिरामिड के अंदर बैठकर या पिरामिड के नीचे बैठकर ध्यान करते हैं तो वो हमारा जो शरीर और जो हमारा मन है, दोनों का जो तनाव होता है ना, क्या कहते हैं उसको, डिप्रेशन, मतलब जो भी आप <laughs> समझें कि वो एकदम माइन्यूट, मतलब बिल्कुल माइनस हो जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि पिरामिड ध्यान, पिरामिड ध्यान में अब हमने कहा कि वहाँ ज्यादा हो जाता है, मतलब ठीक है वहाँ कॉस्मिक एनर्जीज का अट्रैक्शन ज्यादा है, कितना ज्यादा हो जाता है। तो ये पत्री सर जैसे कहते हैं कि वहाँ पे अगर हम पिरामिड के नीचे बैठ करके, पिरामिड के आ, अंदर बैठ करके अगर हम ध्यान करते हैं तो हमारी जो कंसंट्रेशन पावर है, हमारा ध्यान जो है वो थ्री टाइम्स, तीन गुना ज़्यादा शक्तिशाली हो जाता है। और साथ में जो हमें ध्यान जो लगता है उसकी वजह से जो हमारी अंतरिक जो आंतरिक शक्ति हैं, जो हमारे अंदर की जो शक्तियां हैं वो बढ़ने लगती हैं। और एट लास्ट हम वही तो चाहते हैं कि हमारा मेन गोल वही तो है कि हमें Meditation करनी है, सेल्फ को जानना है, खुद को जागृत करना है। तो अगर Meditation कर, हम वैसे भी रेगुलरली अगर Meditation कर रहे हैं और अगर पिरामिड के नीचे बैठकर अगर हमें शक्तियां हमारी बढ़ रही हैं तो हमें क्या नुकसान है? करना क्या है, सिर्फ पिरामिड के नीचे ही बैठना है। और जैसे आप देख रहे हो कि अब हम एक चीज़ और जानेंगे कि हम बात करते हैं कि पिरामिड के नीचे बैठ सकते हैं। अब हम इजिप्ट तो जाने से रहे ध्यान करने के लिए, हमें अपने संसार में ही रहकर ही निर्वाण, जैसे पत्री सर कहते हैं ना, संसार में, संसार में निर्वाण, तो हमें इसी संसार में रहना है। हमारी जो फैमिली है, हमारे रोज की चीजें हैं, इन्हीं में रह करके हमें ध्यान करना है। तो आज हम एक ये बात करेंगे कि हमें पिरामिड निर्माण मतलब पिर-, पिरामिड बना कैसे सकते हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इस पिक्चर में कि इसमें कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है, इसमें कुछ बहुत बहुत कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा सामान नहीं लगा हुआ, सिर्फ एक सिंपल सा आप देख पा रहे हैं कि किस तरह से पिरामिड बना हुआ है। और हम एक बात करते हैं कि पिरामिड जो है उसका जो मेजरमेंट होता है, उसका जो एंगल होता है वो होता है 51 डिग्रीज आगे, then 52 minutes approximately and 10 seconds, ठीक है। तो ये कैसे आएगा? हम अगर मान लो बनाने जाएंगे, मैंने किसी भी सरफेस का मतलब किसी भी चीज़ का अगर मैंने बनाना चाहा तो वो कैसे बनेगा? मैंने तो कोई भी किसी भी डायमेंशन का ले लिया तो वो सेम एंगल कैसे आएगा? तो उसका भी समाधान हमें पत्री सर ने दिया हुआ है कि आप घर पे रह करके किसी भी चीज़ से, मतलब किसी भी मटेरियल से आप घर पे अपने Pyramid बना सकते हैं। सिर्फ एक चीज़ जो आपका बेस रखेंगे, क्योंकि हम इस तरह से ट्रायंगुलर रखेंगे, तो ये जो नीचे वाला बेस है ना, इसको हमने जो ये वाली लेंथ ली है उसी को उसका लेंथ, सपोज ये मैंने फाइव ली है, five into zero point nine five, आगे यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं वो पूरा डिजिट दिया गया है, उससे मल्टीप्लाई करके जो आंसर आएगा ना उतना इसका डायमेंशन रखना है नीचे वाले साइज का जो बेस है हमारा। जब हम इसको रख के और चारों साइड्स को कनेक्ट करके ऊपर एपेक्स पे कनेक्ट करते हैं तो वो ऑटोमेटिकली एंगल जो है हमारा उतना ही आता है, fifty one degrees fifty two minutes and ten seconds. तो वो ऑटोमेटिकली उतना ही आता है। और हो सकता है कि किसी ने ट्राई भी किया हो घर पे बनाने का, और जिनको ना पता हो कि ये मेजरमेंट कैसे आएगी, तो उनको ऐसा लग रहा होगा कि भाई मैंने तो Pyramid के नीचे बैठ के भी देख लिया पर मेरा ध्यान ही नहीं लग पा रहा है, या मेरे को तो कोई स्पेशल फील ही नहीं हो रहा है, मेरे लिए तो सेम ही चल रहा है। तो अगर आ, हो सकता है कि आपको आज इससे पता लग गया होगा कि आपको कितना मेजरमेंट का, किस साइज का आपको जो अपना एक साइड रखना है जिससे आपका एंगल उतना आए, क्योंकि जब तक वो एंगल नहीं आएगा तो उसके नीचे जब तक आप बैठेंगे वो कॉस्मिक एनर्जीज को अट्रैक्ट नहीं करेगा। और फ-, यहाँ नीचे एक टेबल में एग्जांपल्स भी दिए गए हैं कि आप कितने साइज का बेस, अगर इतने साइज का आप बेस लेंगे तो उसकी साइड्स कितने साइज की हों, उसकी हाइट कितने साइज की हो, तो वो सब आप यहाँ से देख सकते हैं। और ये I will try कि मैं इसको ग्रुप में, जो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें भी सेंड कर दूं, ताकि आप लोग अगर कुछ घर पे बनाना चाहें तो आप बना सकते हैं। और एक इसमें चीज़ होती है King Chamber. King Chamber में मैक्सिमम Energy कहते हैं जो हम वो होती है, वो वन बाय थ्री पोर्शन जो होता है ना Pyramid का ऊपर, तो उसमें रहती है वो मैक्सिमम Energy, और उसको हम King Chamber के नाम से कहते हैं। तो उसका भी एक यहाँ पे काइंड ऑफ फार्मूला दिया हुआ है कि आपको क्या करना है, जो आपकी हाइट रहेगी उसको मल्टीप्लाइड बाय वन बाय थ्री करेंगे तो वो King Chamber की हाइट रहेगी हमारी। अब हम बात करते हैं कि इसको हम यूज कहाँ कर सकते हैं। प्रिजर्व, सबसे मेन चीज़ मैंने स्टार्टिंग में भी बताई कि इससे प्रिजर्वेशन होती है चीज़ों की। प्रिजर्वेशन जैसे इजिप्ट में जो लोग हैं वो डेड बॉडीज प्रिजर्व करते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसी काम के लिए यूज़ हो, कि वहाँ पर इतनी ज़्यादा Energy है तो हम इसके अंदर क्यों ना हमारे खाने की चीज़ें, हम आजकल फ्रिज यूज़ करने लग, लगे हैं, मतलब काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहे हैं, फिर भी उसमें इतने टाइम तक, इतने लंबे समय तक उसमें बिल्कुल फ्रेश नहीं रहती हैं चीज़ें। पर Pyramid के अंडर अगर हम रखते हैं चीज़, Pyramid के नीचे रखें या Pyramid के अंदर रखते हैं, तो वो कुछ दिनों से कुछ सप्ताह तक फ्रेश रह सकती है, इतनी Energy है उसमें।
साथ ही साथ में जो बीज होते हैं, अगर उसको हम पिरामिड के नीचे रखते हैं तो उसका एक कहते हैं ना कि एक जो पोटेंशियल Energy या उसके अंदर जो इनबिल्ट Energy है वो उससे बढ़ जाती है, क्योंकि वहाँ पर उसको पूरे एटमॉस्फेयर की कॉस्मिक Energy मिल रही है। और कुछ और एक दो एग्जांपल्स और बताएं। यहाँ पे हम एक फोटोग्राफ है, यहाँ पर हम इसमें देख सकते हैं जो पत्री सर हैं हमारे, वो भी पिरामिड के नीचे ही बैठ करके इस तरह से ध्यान कर रहे हैं। तो इस तरह से हम लोग भी कर सकते हैं। और अगर हमें ऐसा लगता है कि पिरामिड बनाना मुश्किल है या नहीं होगा मुझसे, तो हम online जो है पिरामिड कैप्स मिलती है, हम उसे ऑर्डर कर सकते हैं और वो बस कैप अपने सिर के ऊपर पहन के और अपना जो ध्यान हम करते हैं वो उसके नीचे इजीली और बिल्कुल कोई बिना तकलीफ के हम कर सकते हैं। और हाँ, ध्यान तो हमारा जल्दी लग जाएगा, तो हमारा बेनिफिट ही है उसमें, कोई नुकसान नहीं है। और साथ ही साथ में एक दो चीज़ें और बताई गई हैं यहाँ पर कि जो जो हमारे रेजर्स, हमारे चाकू हैं, वो हम यूज़ करते हैं तो कुछ टाइम बाद वो जैसे घिस जाते हैं, तो उसकी भी धार अब मतलब वहाँ पर पिरामिड के नीचे वो तेज़ हो सकती है, ठीक है। साथ ही साथ में रूम्स वगैरह में भी ताजगी बनी रहती है। अब हम बात कर रहे हैं हमारे क्वांटम किचन की। तो क्वांटम किचन में यहाँ पर कुछ बेनिफिट्स बताए गए हैं कि पिरामिड से क्या-क्या लाभ हैं हमें, कैसे लाभकारी है। तो उससे पहले मैं एक पॉइंट और ऐड करना चाहूँगी कि जो हम क्वांटम किचन की हम बात करते हैं तो उसमें हम पिरामिड्स का यूज़ कैसे करेंगे। वहाँ पर हम इस तरह से यूज़ कर सकते हैं कि मैंने अभी आपको बताया कि जो पिरामिड कैप्स हैं तो वो हम उसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमने कोई चीज़ बनाई है तो पिरामिड कैप से उसे कवर कर दें थोड़ी देर के लिए, तो उसमें ऑटोमेटिकली जो है Energy आ जाएगी। हम हमेशा कहते हैं कि kitchen is not just a room, वो पूरा एक वेलनेस सेंटर है। वहाँ पर आपकी फैमिली की हेल्थ बनती है, खाना नहीं बनता वहाँ, आपकी पूरी फैमिली की हेल्थ बन, बनाई जाती है वहाँ पर। तो वहाँ पर हम कैसे पॉजिटिव Energy लाएं, एक तो हमारे क्वांटम से कि अच्छे थॉट्स होंगे, अच्छा सब कुछ होगा, पॉजिटिविटी होगी। जैसे मोनिका ने भी बताया था स्टार्टिंग में कि पॉजिटिविटी अगर रखोगे तो आगे वही बांटोगे, तो वही चीज़ पॉजिटिविटी अगर किचन में रहेगी तो वो आगे खाने में भी जाएगी और वो वेलनेस सेंटर ऑटोमेटिकली आपका बेस्ट रहेगा, पूरे घर का बेस्ट पार्ट रहेगा वो। तो हम वहाँ पर जो भी हम अपना खाना तैयार कर रहे हैं या हमारा कोई रॉ मटेरियल है तो उसको हम उसके ऊपर हम पिरामिड का यूज़ कर सकते हैं ताकि वो एक तो फ्रेश रहे और उसमें Energy बहुत अच्छे से रहे, बहुत अच्छी अमाउंट में Energy रहे उन सब चीज़ों में। और कहाँ कहाँ यूज़ किया जा सकता है, कहाँ कहाँ इसके बेनिफिट्स हैं, Pyramid के वो और हम देखते हैं कि जो हमें जैसे आजकल हम लाइफस्टाइल डिसऑर्डर से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, ओबेसिटी है, मोटापा हम जिसे जनरली कहते हैं, डायबिटीज़, हर घर में हर घर में कम से कम एक पेशेंट है ही है जिसे डायबिटीज़ है या तो हाइपरटेंशन है, कि या तो किसी को शुगर हो गई है या किसी का बीपी हाई रहता है, किसी का लो रहता है। तो ये तो आजकल लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स हैं ही हैं हमारे घरों में सभी के। तो वहाँ पे भी जो हमारा Pyramid है ये बहुत ही बेनिफिशियल है। Pyramid के नीचे बैठ करके हम Meditation करें तो वो चीज़ भी हमारी हील हो सकती है। जो घाव फोड़े और हो जाते हैं, कोई चोट लग जाती है, वो भरती नहीं है, तो वो सब वो सब बहुत आसानी से Pyramid के अंडर में, मतलब Pyramid के अंडर अगर हम बैठे, मतलब Pyramid के नीचे हम बैठे, तो वो बहुत आसानी से भरी जा सकती है जो चोट लगी है या कुछ भी है। कोई भी मतलब कोई भी, मुझे ऐसा लगता है कि फिजिकल, आपको फिजिकल लेवल पे कोई प्रॉब्लम है, आप कुछ मत कीजिए, आप सिर्फ Pyramid के नीचे बैठ के ध्यान कीजिए और आपका वो ऐसा नहीं है कि एकदम चमत्कार हो जाएगा कि आप बस पाँच मिनट बैठे और हो गया। नहीं, आपको कंटिन्यूटी बनानी पड़ेगी और आपको एक ध्यान जब तक नहीं लगेगा कि आपने कहा हाँ मैं तो बैठ गया था भाई Pyramid के नीचे, हुआ तो कुछ नहीं, नहीं, ध्यान तो लगाना पड़ेगा। ऐसा है कि प्लेट, हमने आपको ये बता दिया कि Pyramid के नीचे बैठने से अच्छा आपको फायदा होगा, आपको प्लेट में खाना डाल के दे दिया, खाना आपको खुद पड़ेगा, खिला भी दिया तो चबाना तो पड़ेगा ही, इसका कोई और ऑप्शन नहीं है। ठीक है, तो ऐसा है कि आप जो है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी किचन को वेलनेस सेंटर के रूप में ही देखें और वहाँ पर पिरामिड्स का, क्वांटम Energy का अच्छे से यूज़ करिए, ताकि हम सब यहाँ पर एक वन फैमिली है ना, तो जब तक वो सभी के घरों में नहीं आएगा ये ये चीज़ Pyramid, वेजिटेरियनिज्म और ध्यान, तब तक हमें ऐसे ना अच्छा सा नहीं लगता कि जब हमारे साथ पूरी फैमिली एक खड़ी हो जाएगी ना कि हाँ आज हर एक इंसान वेजिटेरियन है, हर एक इंसान ध्यान करता है, हर एक इंसान Pyramid पावर का फायदा उठा रहा है, तब हमें अच्छा लगेगा और तब वो वननेस कंप्लीट होगी। और thank you so much.
Haryana देश हमारा जहाँ सारा।